नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से government employees news YouTube channel में। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम प्रधानमंत्री मातृत्व वंदन योजना PMMVY के बारे में बात करेंगे, जिसके तहत एक गर्भवती महिला को अपनी प्रेगनेंसी के दौरान छः हज़ार रुपये की आर्थिक मदद यहाँ पर सरकार की तरफ से की जाती है। तो किस तरीके से आप इस सुविधा का लाभ उठाएं, कब कब आपको ये पैसा मिलेगा और इसके लिए क्या क्या कंडीशन है, ये सब आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो आप बने रहें इस वीडियो के साथ, वीडियो को पूरा देखें। उम्मीद करते हैं जो सूचना आपको इस वीडियो में दी जाएगी आपके फ़ायदे की रहेगी। तो प्लीज़ वीडियो को आप अभी से ही लाइक करते हैं। दोस्तों, हम आपको बताना चाहेंगे कि प्रधानमंत्री मातृत्व वंदन योजना, इसे पहले इंदिरा गांधी मातृत्व सह सहयोग योजना के तौर पर इसे जाना जाता था। इस योजना के तहत जो भी महिला गर्भवती है या फिर स्तनपान करवाती है उसे लाभ दिया जाता है। यह योजना साल दो हज़ार शुरू 2010 में शुरू की गई थी और इस योजना के तहत जो महिला गर्भवती हो या स्तनपान करवाती हो उसे छः हज़ार रुपये की सहायता यहाँ पर सरकार की तरफ से प्राप्त होती है। और इस योजना को महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ministry of women and child development ने 2010 में लाया गया था। और इस योजना के तहत कोई भी महिला जिसकी उम्र 19 साल या उससे ज़्यादा हो और उसके दो बच्चे हों तो, तो उसे इस सुविधा का लाभ यहाँ पर मिलेगा। तो यदि आपके दो बच्चे हैं या फिर आपका पहला बच्चा है और आप दूसरी बार बार यदि आप गर्भवती हैं तो आपको इस सुविधा का लाभ मिलेगा। तो आइए अब हम आपको pradhanmantriyojana के बारे में डिटेल से यहाँ पर आपको बता देते हैं। तो इस योजना का उद्देश्य, जैसे कि हमने आपको पहले बताया, वो गर्भवती महिलाओं की सेहत में सुधार करने के लिए आपको यहाँ पर वित्तीय सहायता सरकार की तरफ से प्रदान की जाती है। और इस योजना के तहत गर्भवती महिला को तीन किस्तों में सहायता प्रदान की जाती है। तो इसकी पहली किस्त आपको जब दी जाती है जब आप आंगनबाड़ी केंद्र से अपनी प्रेगनेंसी रजिस्टर करवाते हैं, तब आपको पहली किस्त का भुगतान किया जाता है। यानी आप गर्भधारण से 150 दिन या 5 महीने के अंदर अंदर आपको आंगनबाड़ी में अपना रजिस्ट्रेशन करवाना है, तब जाके आपको एक हज़ार रुपये की जो पहली किस्त है वो यहाँ पर आपको दी जाएगी। उसके बाद में जब दूसरी किस्त आपको तब मिलेगी जब आप डिलीवरी के पहले गर्भवती होने के छः महीने बाद लेबोरेटरी में जांच करवाए करवाने जाते हैं आप, तब आपको दो हज़ार रुपये की जो दूसरी किस्त है वो उसका भुगतान आपको किया जाता है। उसके बाद में जो तीसरी किस्त है वो आपको तब दी जाती है आपकी डिलीवरी होने के बाद में आपको ये दी जाती है। और जब आपके बच्चों का आपका पहला टीकाकरण जैसे कि बीसीजी है, O V, O P V, D P T, hepatitis B आदि के जब आप टीकाकरण करवा लेते हैं तब आपको आपकी जो तीसरी किस्त है, बाकी जो बचा हुआ पैसा है वो आपको दो हज़ार रुपये और तीन हज़ार रुपये हो सकता है, इसका भुगतान आपको किया जाता है। इसमें ध्यान रखें आप कि ऐसी सभी महिलाएं जो कि राज्य सरकार और किसी सार्वजनिक क्षेत्रों में रोजगार पर हैं उन्हें इस सुविधा का लाभ यहाँ पर नहीं दिया सकता। तो यदि आप एक गृहिणी हैं, चाहे आपके हस्बैंड जॉब कर रहे हैं, तब भी आपको इस सुविधा का लाभ मिलेगा, लेकिन यदि आप खुद जॉब में हैं तो आपको इस सुविधा का लाभ यहाँ पर नहीं मिलेगा। तो इसके लिए आपको हर एक किस्त प्राप्त करने के लिए अलग अलग फॉर्म भरने हैं। तो इसके लिए आपको जब पहली किस्त प्राप्त करनी है तो आपको P M V Y application form one A भरना है, दूसरी किस्त प्राप्त करने के लिए फॉर्म वन बी भरना है और तीसरी किस्त प्राप्त करने के लिए फॉर्म वन सी यहाँ पर आपको भरना है। लेकिन सबसे पहले आपको यह है कि जैसे ही आप प्रेग्नेंट होती हैं तो आप तुरंत जाके आपकी नज़दीकी जो आंगनवाड़ी केंद्र है या फिर पीएससी है या प्राथमिक सेवा स्वास्थ्य केंद्र है, उसमें आप अपना रजिस्ट्रेशन तुरंत करवा लें। छः यानी पाँच महीने के अंदर अंदर यदि आप अपना रजिस्ट्रेशन करवा लेते हैं तो आपको ज़रूर इस सुविधा का लाभ मिलेगा। उसके बाद में यदि आप अपना रजिस्ट्रेशन करवाना चाहते हैं तो आपका रजिस्ट्रेशन भी यहाँ पर नहीं होगा और आपको इस सुविधा का लाभ यहाँ पर नहीं मिलेगा। तो आप इस सुविधा का ज़रूर ध्यान रखें कि आप पाँच महीने के अंदर अंदर अपना जो रजिस्ट्रेशन है वो करवा लें और इसका लाभ आप ज़रूर प्राप्त करें। तो दोस्तों, यदि आपको इससे जुड़ी हुई और कोई जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट के माध्यम से संपर्क कर सकते हैं, हम आपको उसका ज़रूर जवाब देंगे। और ऐसी ही यूजफुल वीडियोज़ को देखने के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं इस वीडियो में जो सूचना आपको दी गई है PMVY के बारे में तो आपको काफ़ी फ़ायदेमंद रही होगी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, अधिक से अधिक अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करें जिससे वो भी इसके बारे में जान सकें। और ऐसे ही यूजफुल वीडियोज़ को देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।